धमतरी जिले के ग्राम अमेठी में सब्बल मारकर व्यापावी की हत्या करने वाले पती पत्नी को अपर सत्व न्यायाला ने आजीवन का रवास की सजा सुनाई साथी एक एक हजार रुपे अर्थ दंड से भी दंडित किया बता दे कि हत्या का ये मामला दो साल पहले 16 मई 2022 का है जहां आरोपी फिरंगी इनिर्मलकर ने जमीनी विवाद के चलते अपनी पत्नी फुलेश्वर बाई के साथ लोहे के सब्बल से व्यापावी राजेंद विपावी की हत्या कर दी थी जिसके बाद पुलिस ने इस मामले में दोनों आरोपी और उसकी पत्नी को आजीवन कारवास की सजा सुनाई